ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News. हर पल, हर क्षण, हर सच।
से जुड़ी, जहां 22 जनवरी को भगवान श्री राम लला के विराजमान होने से पहले पीएम Narendra modi शनिवार को फिर Ayodhya पहुंचे, जहां उन्होंने Ayodhya धाम रेलवे स्टेशन व एयरपोर्ट सहित करोड़ों के लागत से होने वाले विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। पीएम ने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के क्षण का साक्षी बनने का भी आह्वान किया। वहीं पीएम ने भारतवासियों से 22 जनवरी को दीप जलाकर दीपावली मनाने की भी अपील की।
पीएम Narendra modi ने शनिवार को रोड शो कर देशवासियों से 22 जनवरी को Ayodhya आने की अपील की। वहीं 22 जनवरी को Ayodhya में भगवान राम विराजमान हों तब राम ज्योति जलाकर दीपोत्सव मनाने का आह्वान किया। साथ ही भगवान रामलला के विराजमान होने के बाद एक बार परिवार के साथ Ayodhya आने का भी आमंत्रण दिया। इससे पहले पीएम ने दलित धनीराम मांझी के घर पहुंचकर चाय पी और बच्चों ने साथ सेल्फी ली। पीएम मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि भगवान रामलला टेंट में विराजमान थे। रामलला 22 जनवरी को विशालकाय मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं। आज पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ इस ऐतिहासिक क्षण का इंतजार कर रही है। ये उमंग उत्साह Ayodhya नगरी की सड़क पर उतर आई। इस दौरान पीएम ने Ayodhya धाम स्टेशन का उद्घाटन करते हुए कहा कि अब पूरे देश से रेलवे स्टेशन पर हर रोज 60,000 लोग आ जा सकेंगे। उन्होंने 14 जनवरी से हर छोटे बड़े मंदिरों पर स्वच्छता अभियान चलाने के साथ भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के दौरान रामदीप जलाकर दीपोत्सव मनाने का आह्वान किया।
मेरा प्रणाम। आज पूरी दुनिया उत्सुकता के साथ 22 जनवरी के ऐतिहासिक क्षण का इंतजार कर रही है। ऐसे में Ayodhya वासियों में ये उत्साह, ये उमंग बहुत स्वाभाविक है। भारत की मिट्टी के कण कण और भारत के जन जन का मैं पुजारी हूं और मैं भी आपकी तरह उतना ही उत्सुक हूं। हम सभी का ये उत्साह, ये उमंग थोड़ी देर पहले Ayodhya की सड़कों पर भी पूरी तरह नजर आ रहा था। ऐसा लगता था कि पूरी Ayodhya नगरी ही सड़क पर उतर आई हो। इस प्यार, इस आशीर्वाद के लिए मैं आप सभी का हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। मेरे साथ बोलिए, सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की, सियावर रामचंद्र की।
Ayodhya पहुंचे पीएम मोदी ने कहा कि देश के इतिहास में 30 दिसंबर ऐतिहासिक रही है। आज के दिन ही 1943 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने अंडमान में झंडा फहराकर भारत की आज़ादी का जयघोष किया था। आज विकसित भारत के निर्माण को गति देने के अभियान को Ayodhya नगरी से नई ऊर्जा मिल रही है। पीएम ने यहां 15,700 करोड़ की लागत से होने वाले विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि वंदे भारत और नमो भारत के बाद एक और आधुनिक ट्रेन अमृत भारत ट्रेन शुरू की गई है। इस ट्रेनों की ये त्रिशक्ति भारतीय रेलवे का कायाकल्प करने जा रही है। आज देश में केदार धाम के पुनरुद्धार के साथ महाकाल महालोक, 315 से ज़्यादा नए मेडिकल कॉलेज और हर घर जल पहुंचाने के लिए 2 लाख से ज़्यादा टंकियां भी बनवाई गई हैं। केंद्र सरकार Ayodhya में हजारों करोड़ों की लागत से Ayodhya को स्मार्ट बनाने का प्रयास कर रही है।
परिवारजनों, आज यहां आधुनिक रेलवे के निर्माण की तरफ एक और बड़ा कदम देश ने उठाया है। वंदे भारत और नमो भारत के बाद आज एक और आधुनिक ट्रेन देश को मिली है। इस नई ट्रेन सीरीज का नाम अमृत भारत ट्रेन रखा गया है। वंदे भारत, नमो भारत और अमृत भारत ट्रेनों की ये त्रिशक्ति भारतीय रेलवे का कायाकल्प करने जा रही है। इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है कि पहली अमृत भारत ट्रेन Ayodhya से गुजर रही है।
इस मौके पर योगी ने कहा कि प्रभु श्री राम की Ayodhya नगरी सज और संवर रही है। प्रभु के आगमन के पहले प्रधानमंत्री ने संकल्प लिया था कि Ayodhya को सर्वश्रेष्ठ और सुंदर नगरी के रूप में स्थापित करेंगे। भगवान राम त्रेता युग में पुष्पक विमान से Ayodhya आए थे, इसलिए पीएम ने Ayodhya वासियों को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का उद्घाटन करके उपहार दे दिया है। यह वही Ayodhya है जहां आने की बात तो दूर, नाम लेने में लोग संकोच करते थे। आज यह एक नया रिकॉर्ड भी बन गया है।
सकल शोभा के खानी। प्रभु आ रहे हैं और 22 जनवरी को आदरणीय प्रधानमंत्री जी के ही कर कमलों से प्रभु अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो रहे हैं। भाइयों बहनों, 500 वर्षों का इंतजार समाप्त होने जा रहा है। प्रभु के आगमन के पहले प्रधानमंत्री जी का संकल्प था ना, Ayodhya को दुनिया की सुंदरतम नगरी के रूप में स्थापित करेंगे। और भाइयों बहनों, आज आपने देखा होगा जिस भव्यता के साथ प्रधानमंत्री जी का स्वागत Ayodhya वासियों ने किया है, ये एक नए भारत की नई Ayodhya का दर्शन हम सबको कराता है। Ayodhya बेहतरीन 4 लेन, 6 लेन और 8 लेन की कनेक्टिविटी, रोड कनेक्टिविटी से, रोड मार्ग से जुड़ा है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री जी के कर कमलों से भी होने जा रहा है। रेल की बेहतरीन सुविधा Ayodhya से नए रेलवे स्टेशन के साथ साथ वंदे भारत ट्रेन का शुभारंभ और 2 नई ट्रेन अमृत भारत के नाम पर आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने Ayodhya को सीतामढ़ी से प्रभु राम की जन्मभूमि।
महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के उद्घाटन अवसर पर नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि पीएम मोदी ने वैश्विक मानकों के साथ एक हवाई अड्डे के लिए कहा, इस हवाई अड्डे का निर्माण 500 करोड़ रुपए के बजट में किया गया है और इसमें लगभग 10 लाख तीर्थयात्रियों के आने की उम्मीद है। रेल मंत्री अश्विनी ने कहा कि दूसरे चरण में एयरपोर्ट का और विस्तार किया जाएगा। एयरपोर्ट में 3750 मीटर का रनवे बनाया जाएगा, जिस पर बोइंग 777 और एयरबस 350 उतर सकेंगे। वहीं एयरपोर्ट का मौजूदा क्षेत्रफल 5 लाख वर्ग मीटर तक बढ़ाया जाएगा।
हवाई अड्डे का निर्माण प्रधानमंत्री जी का निर्देश था, ऐसा भव्य हवाई अड्डा बनना चाहिए जिसका विश्व स्वरूप हो। और हमारी कोशिश रही है इस 500 करोड़ रुपए के हवाई अड्डे पर, जहां करीब करीब 10 लाख यात्री प्रतिवर्ष के आवागमन होगा, उसी के साथ भारत की कला, भारत की संस्कृति का एक एक नक्षत्र भगवान श्री राम की जीवन शैली को लेते हुए कोने कोने में अंकित की जाए।
Ayodhya में शनिवार को पीएम Narendra modi ने 6 नई वंदे भारत ट्रेनों और 2 अमृत भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव भी इस पल साक्षी बनते हुए पीएम का आभार उन्होंने जताया और इस दौरान रेल मंत्री अश्विनी ने कहा कि वंदे भारत के जरिए आज Ayodhya दिल्ली से जुड़ गया है। यहाँ Ayodhya धाम स्टेशन के विस्तार होने से देश के लोग आसानी से भगवान श्री राम का दर्शन करने पहुंच सकेंगे।
वंदे भारत ट्रेनों की श्रृंखला में 6 नई वंदे भारत ट्रेन आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने आरंभ की है। आज दिल्ली से Ayodhya की पवित्र नगरी वंदे भारत से जुड़ गई है। साथ ही साथ आज आधुनिक तकनीक की बनी पुश पुल technology पर आधारित 2 अमृत भारत ट्रेन भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने आरंभ की है और माता सीता की नगरी से प्रभु श्री राम की नगरी अमृत भारत ट्रेन से आज जुड़ गई है।
पूरे देशवासियों को भगवान श्री राम लला के विराजमान होने का इंतजार है। पीएम Narendra modi ने Ayodhya Dham station Maharshi Valmiki international airport Ayodhya Dham का उद्घाटन किया। वहीं पीएम मोदी ने Ayodhya और अन्य स्टेशनों से चलने वाली 2 अमृत भारत और 6 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाने के बाद कई विकास कार्य किए हैं, जिससे अब भारत के लोग अपने भगवान श्री राम का दर्शन करने पहुंचेंगे। Ayodhya निश्चित ही अब दुनिया में जाना जाएगा, वहीं विकास की नई ऊंचाई को भी छुएगा।
न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें Indian News को और बेल आइकन को दबाएं।